तो की हालचाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं bigg boss के बारे में। सो bigg boss के कल वाले एपिसोड में salman khan ने इनडायरेक्टली कुछ कंटेस्टेंट्स को स्लैम किया, इंक्लूडिंग uk07 rider। अब मैं आप लोग को एकदम शॉर्ट में समराइज करके बताता हूं कि एग्जैक्टली हुआ क्या। बेसिकली आप लोग को याद होगा मैंने अपने इस वीडियो में आप लोग को बताया था uk07 rider को एक चीज बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है कि उनके फैन बेस ब्रो सेना को मॉक किया जा रहा है। आपने शायद कुछ क्लिप्स देखे ही होंगे जहां पर salman khan वीकेंड का वार में ब्रो सेना को मेंशन करते हुए uk07 rider को मॉक करते हुए आ रहे हैं। सो ये चीज को लेकर वो बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो गए थे। फिर उनका bigg boss के साथ भी कॉन्वर्सेशन हुआ था ऑन this topic. But कल जब वीकेंड का वार में salman khan आए, वो इनडायरेक्टली ये चीज को एड्रेस किए। वो किसी का नाम तो नहीं लिए, बट वो बोले कि इस घर में कुछ ऐसे कंटेस्टेंट्स हैं जिनको मेरा फीडबैक अच्छा नहीं लगता है, तो मैं अब से उनको कभी फीडबैक दूंगा ही नहीं कि वो कैसे चल रहे हैं गेम में, अच्छा खेल रहे हैं या फिर खराब, क्योंकि मेरा इंटेंशन कभी खराब नहीं होता है फीडबैक्स को लेकर। मैं जो भी बोलता हूं आपके भलाई के लिए कहता हूं एंड उसको एक अच्छे सेंस ऑफ ह्यूमर के साथ प्रेजेंट भी करता हूं ताकि आपको उतना खराब ना लगे। बट लगता है कि बहुत सारे लोगों को ये चीज चुभने लगी है, तो मैं नहीं दूंगा फीडबैक्स। बस जिससे मेरे को बात करना होगा मैं वन ऑन वन उनसे बात कर लूंगा। उसके बाद वो चार कंटेस्टेंट्स को अलग से बुलाए, अंकिता, मुनावर, मनारा चोपड़ा एंड ईशा को, एंड वो पर्सनली उनसे बात किया एंड उनको फीडबैक दिए। और एपिसोड के एंड में जब वो जा रहे होते हैं वो बोलते कि भाई जिससे मेरे को बात करना था मैं कर लिया, बाकी सब BHAAD MIE JAO, मेरे को तुम लोग से मतलब नहीं है। Anyways talking about uk07 rider and bro Sena, तो ब्रो सेना के तरफ से एक जोकर मूवमेंट भी स्टार्ट हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हो उनके भाई एंड कुछ और फैंस जोकर का मास्क लगा के नीडी एंड पुअर लोगों के हेल्प कर रहे हैं। बेसिकली ये मैसेज देते हुए कि अगर जोकर ऐसा होता है तो ठीक है भाई मेरे को जोकर ही बुलाओ, क्योंकि uk07 rider जब bigg boss में गए थे तो उन्होंने बोला था कि उनका सारा bigg boss का फीस वो चैरिटी में डोनेट भी करेंगे। Anyways while we are on this topic, तो इस bigg boss के सीजन में एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ सकता है। जहां अकॉर्डिंग टू सम सोर्सेज बताया जा रहा है कि नेक्स्ट वीक चार से पांच कंटेस्टेंट्स को एविक्ट किया जा सकता है एंड उन चार पांच लोगों को रिप्लेस करते हुए चार पांच वाइल्ड कार्ड एंट्रीज आएंगे। लगता है bigg boss मेकर्स को कुछ लोग इतना ज्यादा बोरिंग लग रहे हैं कि वो लोग रिप्लेस करना चाहते हैं। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं ashish chanchlani के बारे में। सो ashish chanchlani अपने एक फेक फोटो से रिलेटेड बात की है। जी हाँ गाइस, आप लोगों को तो पता ही होगा कि करंटली ashish chanchlani एक फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन स्टेज में है एंड उनके नए लुक्स को लोग काफी ज्यादा पसंद भी कर रहे हैं। बट ये ट्रांसफॉर्मेशन से रिलेटेड कुछ लोग फेक पिक्चर्स फैला रहे हैं, आप खुद सुन लीजिए वो उसके बारे में क्या बोले।
मेरी इंटरनेट पे एक फ़ोटो घूम रही है बिफोर और आफ्टर की मीम पेजेस पे, और एक ट्रेनर है वो कह रहा है कि उसने अ, मेरे को ट्रेन किया है। वो बिफोर और आफ्टर वाली जो फोटो है इसमें बिफोर पे मेरे को और मोटा किया और आफ्टर पे मेरे को और पतला किया। पहले तो वो फोटो बहुत गंदी है एंड प्लीज़ आप लोग मिसलीड मत हो ना, मेरा ट्रेनर तो बेचारा इंस्टाग्राम पे भी नहीं है। Please guys don't fall for it. और वो फोटो बहुत गंदी है, मैं अभी भी मोटा हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं दिखता हूँ मैं।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं lakshay chaudhary के बारे में। तो lakshay chaudhary का 1.2 मिलियन फॉलोअर्स वाला इंस्टाग्राम अकाउंट डिलीट कर दिया गया। जहां गाइस वो अपने न्यू इंस्टाग्राम अकाउंट में ये फोटो पोस्ट करके दिखाया एंड then इस पर रिएक्ट करते हुए उन्होंने ये कहा,
lakshay भाई वापस से अंडररेटेड क्रिएटर्स में आ गए अब इंस्टाग्राम पे। <laughs> तो हाँ, जितने भी क्रिएटर फॉलो कर रहे हैं भाई, मैं फॉलो बैक करूंगा, ऐसे टेंशन मत मानियो, एटीट्यूड नहीं आया, क्योंकि वो लिमिट रहती है। मुझे अभी पता लगा इंस्टाग्राम पे ना 200 लोगों की, तो मैंने अपने स्कूल के बंदे फॉलो कर लिए पहले 200, तो वो लिमिट चली गई। कर ले भाई ऐसे, इन्हीं सब हरकतों की वजह से गया वो पिछले वाला भी।
While we are on the topic of Instagram delete, तो कल मैंने आप लोगों को बताया था कि elvish यादव के फाउंडेशन वाले इंस्टाग्राम अकाउंट को सस्पेंड कर दिया गया था, बट इससे रिलेटेड वो एक गुड news देते हुए अपने लेटेस्ट ब्लॉग में ये कहे।
लोगों ने रिपोर्ट मार मार के elvish यादव फाउंडेशन का पेज उड़ा दिया।
सच में?
आपकी कसम, सस्पेंड हो गया मेरा वो elvish यादव फाउंडेशन,
बहुत गलत बात है।
जिस पे भंडारे की वो वीडियोस वगैरह डलती थी ना, ये सारी, वो उड़ गया वो पेज मेरा।
हाँ।
डेढ़ लाख का पेज उड़ गया मेरा। डेढ़ लाख फॉलोअर थे elvish यादव फाउंडेशन मेरी एनजीओ पे।
फिर क्यों?
हैं?
क्यों उड़ा दिया?
पता नहीं। गुड news भी दूंगा अभी, नो गुड news, मैंने वापस ला दिया वो, मैंने वापस ला दिया।
हाँ। पागल सा।
भाई एक बात बताओ, अगर कोई चीज़ उड़ गई रिपोर्ट मार मार के, अपील कर सकते हो आप कि भैया ये नहीं उड़ना चाहिए था, चेक करो, साढ़ा सात सात वापस आ गया।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले fukra insaan एंड विशाल मिश्रा के बारे में। तो लगता है कि fukra insaan एंड विशाल मिश्रा का एक बड़ा प्रोजेक्ट आने वाला है। जहां गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कल fukra insaan ये स्टोरी अपलोड किए थे जहां पर वो एंड विशाल मिश्रा मिलकर अपना मस्त जैम सेशन कर रहे थे। एंड उसके बाद आज fukra insaan ये फोटो पोस्ट करके कहे twenty fourth November twenty twenty three you are magical भैया, मतलब कि भाई चौबीस नवंबर को कुछ बड़ा आने वाला है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं virat kohli एंड naveen ul haq के बारे में। सो गाइस आप लोगों को याद ही होगा इन दोनों के बीच में एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी हुआ था इस साल के आईपीएल में, and leading towards the Asia Cup and World Cup सब लोग वेट कर रहे थे the clash between India and Afghanistan, क्योंकि virat kohli and naveen ul haq same ground में रहेंगे तो हो सकता है things will get heated up. अब virat kohli के फैन बेस को तो आप लोग जानते होंगे, जब भी naveen ul haq कोई भी मैच खेलते थे इंडिया में उनको मॉक किया जाता था by Kohli Kohli chants. But जैसे ही इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान का मैच हुआ एक बहुत ही अनएक्सपेक्टेड चीज हो गया, virat kohli एंड naveen ul haq एक दूसरे को हग किए and they sorted everything out. जिसके बाद virat kohli के फैंस भी उनको मॉक करना बंद कर दिए एंड उनके नाम से लोग चैंट्स वगैरह चलाने लगे। सो virat kohli ने एग्जैक्टली बोला क्या था naveen ul haq को, फाइनली उस चीज को वो रिवील करते हुए बोले कि virat kohli आकर उनको बोले थे कि चलो ये सब खत्म करते हैं, एंड उन्होंने भी सेम चीज बोला, हाँ इसको खत्म करते हैं। उसके बाद विराट उनको एक और चीज बोले थे, फ्रॉम now on crowd की तरफ से आपके नाम का भी चैंट्स होगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले mohammed shami के बारे में। तो यूपी गवर्नमेंट mohammed shami के विलेज में उनके नाम पर एक क्रिकेट स्टेडियम बना रहे हैं। जहां गाइस आप लोगों को तो पता ही होगा कि सेंसेशनल शामी कितना बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं इस वर्ल्ड कप टूर्नामेंट में एंड सभी लोग उनसे बहुत ज्यादा इंप्रेस हुए हैं। यूपी गवर्नमेंट तो इतना ज्यादा इंप्रेस हो गए कि वो उनके नाम पर उनके गांव में एक स्टेडियम बनाने वाले हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले MS dhoni के एक वायरल फनी वीडियो के बारे में। So guys recently MS Dhoni अपने उत्तराखंड वाले गांव में गए थे एंड वहां पर अपेरेंटली वो रास्ता भूल गए थे, तो वो लोकल पीपल से पूछ रहे थे कि मैं कैसे जाऊं वहां पर। अब लोग उनको रास्ता समझा ही रहे थे कि बीच में MS dhoni कुछ ऐसा बोल दिए जिसको सुनकर काफी सारे लोगों को ये चीज फनी लगा। आप खुद ये क्लिप देख लो।
हम लोग को उधर जाना है। गाड़ी किधर है? गाड़ी नीचे ही है फिर। फिर इधर से आना होगा कि नीचे से रास्ता है?
इधर से आओ, नीचे से है रास्ता सर।
फिर चाय पी लेता हूँ। चलिए चलिए। हेलो।
मतलब लाइफ में कोई भी मसला चल रहा हो यार, चाय is the most important. So या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो first of all RS play super ने कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, देन ओजी अनीश ने भी कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, देन सेनपाई स्पाइडर ने कंप्लीट कर चुके हैं फाइव हंड्रेड के subscribers, and finally fukra insaan live ने कंप्लीट कर चुके हैं three million subscribers. So many many congratulations to all of them. तो चलिए अब एक इंटरनेशनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं किक प्लेटफॉर्म के बारे में। तो किक प्लेटफॉर्म काफी बुरी तरीके से ट्रोल हो गए। सो गाइस रिसेंटली मैंने आप लोगों को बताया था कि एक ट्विच स्ट्रीमर निंजा का अर्निंग्स रिवील हो गया था लास्ट थर्टी डेज का। अपेरेंटली वो लास्ट थर्टी डेज में one hundred forty two thousand dollars कमाए थे। बट इन अर्निंग्स के ऊपर रिएक्ट करते हुए किक एक ट्वीट किए कि आपका income would be way higher on Kick, just saying. अब यहां पर आता है ट्विस्ट, इसके नीचे कम्युनिटी नोट्स आया, एक करेक्शन आया कि दिस इज नॉट पॉसिबल क्योंकि निंजा का majority of earnings were from ad revenue and prime subs, and ये दोनों ही चीज किक प्लेटफॉर्म किसी भी स्ट्रीमर को ऑफर नहीं करते हैं। तो नहीं, दिस इज रॉन्ग। अगर निंजा किक में स्ट्रीम कर रहे होते तो उनका सिग्निफिकेंटली लेस इनकम होता। सो या तो चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। न्यूज सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ न्यूज भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो यस, सपोर्ट करते रहना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय।